ने को मत दिखाना ये लहस्यमई पॉट है जब अंधेरा हो जाएगा तब हम इसमें से खाना निकालेगे और हमें पता नहीं होगा उसमें क्या है ये मज़ेदार है इसका बस एक ही रूल है जोबे तुम उठाओगे वो तुम्हें खाना पड़ेगा चलो शुरू करते है बेबी ये क्या सा कलर है ये पिकलीवी चोकले का कलर है इस पेंसी चीज़े किसे डाले आरे नहीं जरा देखो तु इस क्राप्स का क्या हुआ गयद करना पंद करो और ये खराब होने से पहले खा लो तुम बहुत ही बुरा होटपोट साच में हम वापस आ गए ये कुश्बू किसी तिस्टी चीज़े है तुम आ गे दो बिता माब आपते क्या बनाया है मेरे सेल वो मैने जाए है सुनो मिस्टर लोबी सुप में से छाग निकालो अरे आपने तु बहुत जादा डाल दिया इसमें अब देखो मैं इसे कैसे बनाता हूँ अरे टाई उन्होंने तु जादा डाल दिया बहुत जादा नमोगे लगता है उन्होंने कुछ जादा ही सास डाल दी मैने सुना है कि ये हाट गवर्नर है तो ऐसा है क्या क्या मतलब वो कौन होते है इसका मतलब वो इनसान जो हाट पॉट के बग दूसरे लोगों को उसे बनाने का ओर्डर दे या कैसे बनाते हैं ये समझाए अच्छा आज हम फ्राइडराइस खाने वाले हैं ठीक है हाट पॉट गवर्नर ग्याजेट उनके लिए ठीक रहेगा सब अपने चेरे ऊपर उठाओ अरे ये क्या ये पॉट तो खाने हो गया देट क्यों मारा तो में इसे छोड़े सकते मैं इस हाट पॉट का इंचार्ज हो पॉट करके खाना और दूसरा स्टीम करके खाना तो आज रात के लिए क्या बनाना ये सुझारा होगा मुझे उसका इंतजार रहेगा फ्लेम बिल्कुर ठीक है तुम सब को मेरी मदद करनी होगी इसे बनाने के लिए हमें सबसे पहले शेलो फ्राइ करना होगा हलके से पकाओ और फिर पलट दो शेपकर और सोई सौस स्वाद के लिए ठीक है तो पहले वारा खाओ चलो स्वादिश्चे ये करा है मैं बहुत खुचू मैंनेजर सर ये तो बहुत स्वादिश्चे हाँ तुध्यान तो अगला बनाने के लिए इस पे पाने वाली सबसियां डालेगे स्वाद के लिए हम उपर शक्कर और सोई सोस भी डालेगे चीक है तुम खा सकते हो आपको कैसा लगा मैंनेजर तुम खादिश्च है मैं इसे अभी खा लेता हूँ असली होट पोट फो होता है जिसके चारों और लोग बैठकर खुश होकर खाते है खाना सच में स्वादिश्च था होट पोट को इस होट पोट गवाना पर छोड़ दो ये होट पोट के किसी भी दिश्च को आदिश्च बना देगा अच्छा यहाँ इसकी मदद से हम रहसे में होट पोट को फिर से इस्तमाल करेंगे ठीक है कल करते हैं एई दो मिता चल्दी आओ तुमने आने में देर कर दी नहीं नहीं कर रहा हो क्या कर रहे हो चलो रहसे में होट पोट शुरू करते हैं होट पोट मिस्टर होट पोट गवर्नर अंदर आ रहे हैं जल्दी करो होट पोट की चीज़ें बहार निकालो एई सुनो जाओ पीछे खड़े हो जाओ क्या कहा तुमने नहीं नहीं जाओ यह मैं नहीं कह रहा हूँ रुको सरा ठीक है तो अब रहसे में होट पोट शुरू करते हैं सबसे पहले चीज़ों को चेक कर लेते हैं जो चीज़े हम नहीं खा सकते वो या नहीं होगी यह रूल के खिलाब पे इसकी सीसनिंग मुझ पर छोड़ दो अब लाइट बंद कर दो अच्छा ठीक है इंग्रेडियंट्स डालिए चलू खाने बहुत स्वादिष्ट है सच में स्वादिष्ट है ना जीया हाँ बहुत स्वादिष्ट है मैंने खुकेस का छुरा मिल्टेड चॉकलेट के साथ मिला दिया था अभी ये इतना स्वादिष्ट बनाच इस वो थोड़ा सा मीठा है जो कि बहुत अच्छा लग रहा है इसमें तो पटाटो जेब्स भी है ये बहुत अच्छी तरह से बने है इसमें जो स्ट्रॉबिरी है वो भी बहुत इच्छी है असलिक होट पॉट बही होता है जिसके चार और लोग बैट कर खुशो कर साथ बिखाते है ये शांती वाला होट पॉट रह से मही होट पॉट नहीं है अरे शांत हो जाओ मज़ा है आगया जो भी हो जिया ने सबसे ज़्यादा खाया है तोरे मौन ही अभी तक नहीं निकला है बड़ी अजीब बात है सुनो नोबिता तुम दोनों के लिए मैंने फ्रिज में के के लिए दखा है वाँ उनिकाना है आखिर होट पॉट के बाद हमारे पेट में के के लिए जगा है होट पॉट होट पॉट तयार करो इसमें दूद और नारियल का दूद दूद दोनों डालो और केक को पॉट में और फिर बाताव नारियल के दूद वाला केक होट पॉट तयार है यह बहुत स्वादुष्ट है लेकिन मैं तो आज केक खाना चाहता था इस तो मैंने बहुत ज़्यादा काली अनूब था हो मिस वाटना बें हाँ करमा करें होट पोट होट पोट कहा है कहा है कहा है बताओ पोट कहा है अरे नहीं वो बस किसी का नाम ले रहे थी शाथ हो जाओ चल्टी से इसका कुछ करो असल में यह गाज़िट को इस्तिमाल करने माला पोट से जड़ा होना चाहिए यह खुश्पूर तो यह वोडन का होट पोट है होट पोट तो पिता रुको सब सुनो मुझे ओडन होट पोट का स्वाथ चखना है यह गलत है यह वोडन होट पोट से नहीं है हमें माफ से दिल्या माफ कर दिल्या नहीं कहना चाहिए था लेकिन बात वो नहीं है मैं अभी इस होट पोट को सही तरीके से बनाता हूँ जो करना है करो जाओ जल्दी इसकी चीजें लेकर आओ इस पर ध्यान दो और मिला और खुमाव खुमारा यह वाफल दा रहे है ठीक है अब इसमें वेजटेबल दाल दो हाँ डाल दाओ असली ओडन होट पोट है यह पूरा हो गया चला बच्चो खाना तयार है यह लोग खा कर बताना कैसा लगा अब इसे बहुत ध्यान से खाना सच बताओ यह वाला ओडन या यह वाला ओडन कौन सा होट पोट ज्यादा स्वादिश्ट है सच बताना डरना नहीं यह वाला क्या लेकिन क्यों पता नहीं लेकिन इसका सवाद ज्यादा अच्छा है अरे नहीं असली ओडन क्यों हार गया होट सच में इसका स्वाथ ज्यादा अच्छा है इस टेस से तो मैं हार गया हम हमेशा ऐसे ही बनाते हैं इतनी एक्सिसाइज करने के बाद हमें थोड़ा नमक वाला खाना पसाद आता है अच्छा, अब सब्सक्राइब क्या बात है यह क्या हुआ, मैं होट पॉट गवर्नर हो और मैं इन से हार गया गवर्नर? लेकिन मिस गोड़ा होट सबॉट जनरल है वो होट पॉट में जनरल है? जो गवर्नर से उचे पत पर होते हैं मैं हार मानता हूँ